हेलो डियर्स, छत्तीसगढ़ पटवारी परीक्षा तैयारी 2022 के इस सेशन में हम लोग देखेंगे गणित Maths से रिलेटेड लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक LCM HCM से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करके। यदि आप लोग इसको अच्छे से समझ जाते हैं इस सेशन को, तो आप लोग लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक से रिलेटेड क्वेश्चन को 100% अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो ये Part 3 है। इससे पहले Part 2 और Part 1 अपलोड किया गया है जो कि Number System पर आधारित था। ठीक है, संख्या पद्धति पे जिन लोग नहीं देखे जाके देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोग इस चैनल पर न्यू हैं लोग लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त किया जा सके। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखिए ये दिया हुआ चौदह बटे तैंतीस, बयालीस बटे पचपन, इक्कीस बटे बाईस। तो ये किस फॉर्म में दिया हुआ है? ये दिया हुआ है अंश और हर के फॉर्म में, जिसको क्या बोला जाता है? अंश और हर के फॉर्म में, जिसको बोला जाता है भिन्न। ठीक है, इसको भिन्न जाता बोला जाता है। देखिए भिन्न का महत्तम समापवर्तक, ठीक है, महत्तम समापवर्तक क्या होता है? तो भिन्न का महत्तम समापवर्तक होता है अंश का महत्तम समापवर्तक, अंश का महत्तम समापवर्तक अपॉन हर का लघुत्तम समापवर्तक। ठीक है, याद रखना ये एक फॉर्मूला है। ठीक है, भिन्न का महत्तम समापवर्तक बराबर होता है अंश का महत्तम समापवर्तक अपॉन हर का समापवर्तक, हर का लघुत्तम समापवर्तक। ठीक है, और उसी प्रकार भिन्न का लघुत्तम समापवर्तक बराबर होगा अंश का लघुत्तम समापवर्तक, अंश का लघुत्तम समापवर्तक मतलब अंश का LCM, ठीक है, अपॉन हर का महत्तम समापवर्तक। इस प्रकार यदि हम लोग भिन्न का लघुत्तम समापवर्तक देखेंगे तो हमें अंश का लघुत्तम समापवर्तक अपॉन हर का महत्तम समापवर्तक देखना है, ठीक है, निकालना है। और यदि हम लोग भिन्न का महत्तम समापवर्तक देखेंगे तो अंश का महत्तम समापवर्तक अपॉन हर का महत्तम समापवर्तक हम लोग को देखना है। ठीक है, इस प्रकार। तो चलिए इसमें देखते हैं क्या दिया है, महत्तम समापवर्तक ज्ञात करना है भिन्न का। ठीक है, तो कितना दिया है, हम लोग पहले अंश को लेंगे। अंश में कितना है, चौदह, बाईस और इक्कीस। तो ये तीनों का महत्तम समापवर्तक क्या हो जाएगा? तो देखिए ये तीनों के महत्तम समापवर्तक को हम लोग कैसे निकालेंगे। चौदह को हम लोग क्या लिख सकते हैं, दो गुणित सात लिख सकते हैं। बाईस को हम लोग क्या लिख सकते हैं, सॉरी ये बाईस नहीं ये बयालीस है। ठीक है, बयालीस को हम लोग लिख सकते हैं दो सात छह का बयालीस होता है ना, दो गुणित तीन गुणित सात, मतलब दो तिया छः, छः सत्ते बयालीस, ठीक है। इस प्रकार इक्कीस को क्या लिख सकते हैं, तो तीन गुना सात, तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है, इस प्रकार लिख सकते हैं। तो देखिए इसमें पेयर कौन सा बन रहा है तीनों में, तो तीनों में इसमें भी सात है, इसमें भी सात है, इसमें भी सात है, मतलब ये जो सात है इसका क्या बन रहा है, इसमें पेयर बन रहा है। तो ये तीनों का महत्तम समापवर्तक HCM कितना हो जाएगा, HCM हो जाएगा इन लोग का सात, ठीक। उसी प्रकार हम लोग क्या लेंगे, तैंतीस, पचपन और बाईस, इसका हम लोग क्या लेंगे, LCM लेंगे, ठीक है। तो इसका LCM, इस LCM कैसे निक-, ये तो आप लोग को पता चल गया HCM निकालना, ठीक है, महत्तम समापवर्तक निकालना। लेकिन देखिए LCM कैसे निकालते हैं, तो LCM निकालने के लिए आप लोग क्या करोगे, ठीक है, यहाँ लिख दिए तैंतीस, तो फिर क्या लिख दिए पचपन, उसके बाद लिख दिए बाईस। इस प्रकार करके आप लोग क्या इसको डिवाइड करते जाना, ठीक है। ग्यारह से करना, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह पंचे पचपन, ग्यारह दूनी बाईस, तो इस प्रकार आप लोग को क्या मिलेगा, ये मिलेगा, ठीक है। तो फिर तीन से करना, तीन एकम तीन, ये पाँच नीचे आ जाएगा, दो नीचे आ जाएगा, पाँच से करना, ये एक का एक आ जाएगा, पाँच का एक हो जाएगा, पाँच एकम पाँच, ठीक है, और ये दो का दो रहेगा, ठीक। उसके बाद दो से करना तो एक एक और एक, इस प्रकार लास्ट में एक एक आने तक आप लोग क्या करना है, इसको डिवाइड करना। तो हम लोग को कितना मिल गया, ग्यारह इंटू तीन इंटू पाँच इंटू दो, ठीक है। तो पाँच दूनी दस, दस तिया तीस, तो ग्यारह इंटू तीस, ठीक है। तो ग्यारह तिया कितना होता है, तैंतीस, तो इस प्रकार हम लोग को तीन सौ तीस प्राप्त हुआ इसका LCM, ठीक। इसको इधर लिख लेते हैं। देखिए हमको जो भिन्न दिया हुआ है प्रश्न में, इसका अंश का, अंश का महत्तम समापवर्तक कितना प्राप्त हुआ है, सात, ठीक है। और हर का लघुत्तम समापवर्तक कितना प्राप्त हुआ है, तो वो है 330, ठीक है, इस प्रकार प्राप्त हुआ है। तो अब हम लोग फॉर्मूला नंबर वन में रखेंगे इसका मान को, तो अंश का महत्तम समापवर्तक अपॉन ऊपर में सात रहेगा, हर का लघुत्तम समाप 330। तो इस प्रकार इसका राइट, राइट आंसर क्या आ जाएगा, सात बटे तीन सौ तीस। तो इस प्रकार देखिए ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ है, सात बटे तीन सौ तीस। देखिए ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ है, वन में दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा वन, ठीक है, सात बटे तीन सौ तीस। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अभी आप लोग को शुरुआत में समझने में थोड़ा टाइम लग रहा है, लेकिन जब इसको आप लोग फोकस करेंगे तो आप लोग इसको कम टाइम में बना सकते हैं, ठीक है। जो डिटेल दे रहा हूं उस प्रोसेस को आप लोग कम टाइम में बना सकते हैं, ठीक। यदि तीन संख्या का अनुपात चार पाँच छः है तथा इसका लघुत्तम समापवर्तक कितना है, तीन हजार छह सौ है, तो इन संख्याओं का महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए, ठीक है। दिया हुआ है तीन संख्याओं का अनुपात कितना दिया हुआ है, तो अनुपात दिया हुआ है चार अनुपात पांच अनुपात छह और इसका LCM दिया हुआ है, ठीक है, लघुत्तम समापवर्तक LCM कितना दिया हुआ है, तो वो दिया हुआ है तीन हजार छह सौ, ठीक है, और इसका महत्तम समापवर्तक HCM ये क्या करना है हमको, ज्ञात करना है, ठीक है, इस प्रकार हम लोग को ज्ञात करना है। तो मान लीजिए कि संख्या जो है वो क्या है, एक्स है, तो एक्स हम लोग मान ले जाएंगे तो वो संख्या क्या हो जाएगा, तो पहला संख्या हो जाएगा चार एक्स, ठीक है, दूसरा संख्या हो जाएगा पांच एक्स और तीसरा संख्या क्या हो जाएगा छह एक्स, इस प्रकार प्राप्त होगा। तो यदि हम लोग चार एक्स पांच एक्स छह एक्स का लघुत्तम समापवर्तक लेंगे, ठीक है, इसका LCM लेंगे तो हम लोग को क्या प्राप्त होगा, साठ प्राप्त होगा। अब LCM निकालने का आप लोग देख सकते हैं, छह पंचे तीस, तीस दूनी साठ, देखिए ये चार पाँच और छह, इसका आप लोग क्या करना, LCM निकालना, तो दो दूनी चार, ठीक है, और इधर क्या आ गया, बच गया दो तिया छः, ठीक, ये पाँच आया। तो अब इसको आप लोग क्या करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे, एक आया, पाँच आया, तीन आया, इसको काटेंगे पाँच से जाएगा फिर तीन से जाएगा, ठीक है, तो पाँच तिया पंद्रह और पंद्रह दूनी तीस और तीस दूनी साठ, तो इस प्रकार इसका LCM कितना प्राप्त होगा, साठ प्राप्त होगा, ठीक है। देखिए उसके बाद ये हम लोग को प्राप्त हो गया LCM साठ। तो यहाँ अब लोग हम लोग एक समान है तो इसमें कितना आ जाएगा, साठ एक सौ इक्वल टू तीन हजार छह सौ, है ना, इस प्रकार हम लोग को प्राप्त होगा। क्यों? क्योंकि इसका LCM कितना दिया हुआ है, तीन हजार छह सौ के आसपास दिया हुआ है, तो हम लोग एक समाने हैं, तो इसका LCM कितना है, वो ये आया हुआ है, तो ये किसके बराबर है, प्रश्नानुसार इसके बराबर हुआ ना। तो देखिए एक से बराबर कितना आ जाएगा, तीन सौ सात, तीन हजार छह सौ अपॉन साठ, ये इसमें का गया छह कम छह, छह छक्का छत्तीस, बचा कितना, एक से इक्वल टू साठ, ठीक है। इस प्रकार हम लोग को कितना प्राप्त हो गया, एक से इक्वल टू साठ, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, साठ, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट है, ठीक है। इस प्रकार से इसको सॉल्व करना है। अब देखते हैं नेक्स्ट, दिया हुआ है चार हजार पांच सौ में कम कितनी संख्या है जिन्हें छप्पन और सत्ताईस से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेषफल उनतालीस बचता है। याद रखना आप लोग को ये संख्या में कम दे रहेगा, मान लीजिए जो भी एक्स वाई जेड संख्या है तो इसमें कितनी की कमी है, ठीक है, ऐसे कितना कम कितना संख्या है जिसको छप्पन और बहत्तर से विभाजित करने पर, इस टाइप का आप लोग को क्वेश्चन दिया रहेगा। तब आप लोग क्या करना, पहले इसको दिया शॉर्टकट में आप लोग क्या कर लेना, लिख लेना। संख्या कौन कौन सा दिया हुआ है, छप्पन और बहत्तर, ठीक है, और इसका शेष फल कितना दिया हुआ है, शेष फल बराबर दिया हुआ है थर्टी नाइन, ठीक है, इस प्रकार दिया हुआ है। तो आप लोग इसमें देखिए क्या फॉर्मूला रखते हैं, जो भी संख्या है वो क्या होता है, संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक के बराबर होता है, ठीक।
तो देखिए संख्या कितना दिया हुआ है, छप्पन और बहत्तर दिया हुआ है, ठीक है, और बहत्तर, तो ये किसके बराबर है, इसके लघुत्तम समापवर्तक के बराबर है। तो छप्पन और बहत्तर का आप लोग लघुत्तम समापवर्तक लेंगे तो पाँच सौ चार आएगा, ठीक है। अब कैसे आएगा ये तो आप लोग को मैं पहले बताया हूं, जाके उन लोग को देख सकते हैं, ठीक है। अभी भी इसमें भी बता दूंगा, टाइम ज्यादा हो जाएगा, है ना। तो इस प्रकार इसका कितना आ जाएगा, पाँच सौ चार आ जाएगा। इससे वाले पहले वाले क्वेश्चन में आप लोग को बताया हूं, जाके देख सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार प्राप्त हुआ हम लोग को पाँच सौ चार, और इसका ये संख्या, ये तीनों संख्या का फिर योग कितना हो जाएगा, पाँच प्लस जीरो प्लस चार बराबर नौ। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इंटू करेंगे, ठीक है। पाँच सौ चार इंटू नौ, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा नौ चौक छत्तीस की छः, हाथ में इतनी, और ये जीरो है तो ये छत्तीस हो जाएगा, नौ पंचे पैंतालीस। तो इस प्रकार चार हजार पाँच सौ छत्तीस आया, और यहाँ दिया हुआ है संख्या चार हजार पाँच सौ, तो ये क्या हो गया, बड़ा हो गया चार हजार पाँच सौ से संख्या दिया हुआ है। तो यहाँ जो हम लोग नाइन लिखे हैं इसको क्या करेंगे, एट में लेंगे। क्यों, क्योंकि ये इससे बड़ा है और ये इससे छोटा है। तो देखिए नाइन बड़ा हो गया है तो हम लोग इसका छोटा क्या लेंगे, एट से बड़ा है तो एट लेंगे, है ना। तो इस प्रकार ये क्या आ जाएगा, एट आ जाएगा, ठीक। तो जो एट है ये इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। देखिए समझ में आप लोग को नहीं आया होगा तो एक बार फिर से समझिए। इसका हम लोग लघुत्तम समापवर्तक को क्या में रखे हैं, बराबर में होता है, जैसे कि आप लोग को पता है कि संख्या इज इक्वल टू उसका लघुत्तम समापवर्तक है ना। तो इतना आया है पाँच सौ चार, तो इसका हम लोग जो भी नंबर है जैसे पाँच प्लस जीरो प्लस चार ऐसे करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, इंटू करेंगे तो इस प्रकार हम लोग को चार हजार पाँच सौ छत्तीस प्राप्त होगा, जो कि दिया हुआ संख्या चार हजार पाँच सौ से बड़ा है। तो देखिए यहाँ नाइन लिए हैं तो इस नाइन, ये नाइन किससे बड़ा होगा, इससे पहले वाले संख्या आठ से बड़ा होगा। तो इस प्रकार इसका राइट क्या आंसर आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो इस तरीके से इसको आठ लिया गया है। यही जो मेथड है ये क्या है, शॉर्टकट मेथड है। इसको सॉल्व करने का और अलग से मेथड है जो क्या है, लॉन्ग कट है। तो जो आप लोग के लिए सरल है, जो आप लोग के लिए सरल है, शॉर्ट है, इसी को आप लोग को बताया जा रहा है, ठीक है। तो आप लोग इसी पे फोकस करना, इधर उधर मत सोचना, ठीक। जैसे कि आप लोग को कई लोग को बताया गया था कि पचपन का घात त्रिघात देखेंगे, मतलब क्यूब देखेंगे, तो जो बताया था वो क्या था, शॉर्टकट ट्रिक था, ठीक है। यदि आप लोग पचपन गुना पचपन गुना पचपन भी कर सकते हैं, इस तरीके से इसको हल कर सकते हैं, ठीक है। पहले पचपन गुना पचपन करेंगे, ठीक है, जो भी आया एक्स वाई जेड, तो इस एक्स वाई को फिर इंटू पचपन से करेंगे तो इस प्रकार भी इसका आंसर ला सकते थे। लेकिन आप लोग को बताया गया था शॉर्टकट मेथड, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। एक सौ बारह, चौबीस और अड़तालीस का लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। तो मैं आप लोग को लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात करने के लिए बताया था, ठीक है। आप लोग इस प्रकार से कर सकते हैं, ठीक। तो देखिए उस प्रकार से करेंगे, जो भी इंटू आएगा वो इसका क्या रहेगा, आंसर रहेगा। अब देखते हैं नेक्स्ट, सॉल्व कर लेना इसको, ठीक है।
तीन ऐसी संख्या ज्ञात कीजिए जिसका अनुपात तीन चार पाँच हो और उनका महत्तम समापवर्तक सात हो। तो दिया हुआ है अनुपात कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, चार दिया हुआ है, पाँच दिया हुआ है। और इसका HCM मतलब क्या होता है, महत्तम समापवर्तक कितना दिया है, सात दिया हुआ है। इस टाइप का यदि आप लोग को क्वेश्चन में पूछा जाए तो आप लोग क्या करना, इसका आप लोग को पूछा जाए तो आप लोग क्या करना, देखिए जो संख्या होता है, जो संख्या होता है वो अपने महत्तम समापवर्तक जिसको HCM बोलते हैं गुना अन्य संख्या के बराबर होता है, ठीक है, अन्य संख्या के बराबर। इस फॉर्मूला को आप लोग क्या करना, याद रखना, ठीक है। तो माना कि तीन जो संख्या है वो कौन सा है, थ्री एक्स है, फोर एक्स है, फाइव एक्स है। यहाँ जो रेशियो में दिया है हम उसी के साथ एक्स डाल के ये तीनों संख्या को बना लेंगे। ये जो तीन संख्या ये है इसको हम लोग क्या किए हैं, माने हैं, ठीक है, माना, ठीक, कि ये तीनों संख्या इस तरीके से है। तो देखिए अब इसको क्या करेंगे, इसका महत्तम समापवर्तक कितना दिया है, ये वाले फॉर्मूले में हम लोग मान रखेंगे। तो यहाँ क्वेश्चन में दिया हुआ है महत्तम समापवर्तक सात है गुना अन्य संख्या बोला है, तो हम लोग एक बार थ्री एक्स को रखेंगे, उसी प्रकार नेक्स्ट फिर फॉर्मूला लेके फिर एक बार सात करेंगे, फिर फोर एक्स को रखेंगे, फिर करेंगे सात लेके इंटू करके फाइव एक्स को रखेंगे। इस प्रकार कितना आएगा, सात या इक्कीस एक्स, उसके बाद कितना आएगा सात चौका अट्ठाईस एक्स, उसके बाद कितना आएगा सात पंचे पैंतीस एक्स। तो इस प्रकार हम लोग को नंबर प्राप्त हुआ, ठीक है। अब यदि आप लोग को देखिए ऑप्शन में कितना मिल रहा है, इक्कीस, अट्ठाईस और पच्चीस के फॉर्म में मिल रहा है, तो यहाँ समझ जाइए एक्स बराबर वन है, ठीक। यदि इसके फॉर्म में नहीं मिलता तब आप लोग को एक्स के आगे हल करना पड़ता, ठीक है। तो यहाँ क्या दिया हुआ है, एक्स बराबर वन मान लेना आप लोग, फिर उसके बाद इक्कीस, अट्ठाईस और पैंतीस आप लोग को आंसर थ्री प्राप्त हो जाएगा। वास्तव में ये जो एक्स है वो केवल प्रोसेस को दिखाने के लिए है, ठीक है, प्रोसेस को, संख्या को दर्शाने के लिए है, है ना। लेकिन जब आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इसका शॉर्टकट ट्रिक क्या हो जाएगा, इसका शॉर्टकट ट्रिक हो जाएगा, दिया हुआ है रेशियो कितना दिया हुआ है, तीन चार पाँच, इसका महत्तम समापवर्तक दिया हुआ है सात, तो आप लोग को पता है कि HCM इंटू क्या होता है, अन्य शब्द, तो सात दिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, ठीक है, रेशियो में सात पंचे पैंतीस, इस प्रकार आपका इक्कीस बटे इक्कीस, अट्ठाईस और पैंतीस आप लोग को आंसर प्राप्त हो जाएगा। इस तरीके से आप लोग इसको शॉर्टकट बना सकते हैं कंपटीशन में, यदि आप लोग प्रोसेस को समझे रहेंगे तब। अब देखिए इसका अस्सी और पचासी को किस संख्या से विभाजित करने पर शेषफल तीन और एक प्राप्त होता है। देखिए दिया हुआ है संख्या अस्सी और पचासी, ठीक है, अस्सी और पचासी दिया हुआ है, तो शेषफल क्रमशः कितना प्राप्त होता है, शेषफल तो इसका तीन प्राप्त होगा और इसको करेंगे तो एक प्राप्त होगा, ठीक है, इस प्रकार प्राप्त होता है।
तो इसको सॉल्व करने के देखिए महत्तम समापवर्तक क्या होता है, दो या दो से अधिक संख्याओं को विभाजित करने वाली सबसे बड़ी संख्या उस संख्या का महत्तम समापवर्तक होता है, HCM होता है। मतलब दो या दो से अधिक संख्या को क्या करना है, विभाजित करने वाली सबसे बड़ी संख्या, मान ले जाए क्या है, नाइन है और कितना है, अट्ठारह है, ठीक है। तो देखिए नाइन किससे विभाजित हो जाएगा, तीन से विभाजित हो गया जाएगा, ठीक है। अट्ठारह किससे विभाजित होगा, तीन से विभाजित होगा, ठीक है। तो इस प्रकार ये क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। मतलब इसका क्या है, जो बड़ी से बड़ी, ये केवल तीन से डिवाइड होगा, और ये क्या है, नौ से डिवाइड होगा, ये भी नौ से डिवाइड होगा, तो इसका क्या आ जाएगा, आंसर नाइन आ जाएगा, ठीक है, महत्तम समापवर्तक है ना। तो इसी प्रकार बोला गया है, ठीक। तो देखिए अब इसको हम लोग क्या करेंगे, जो संख्या दिया हुआ है किस संख्या से विभाजित किए, तो मान ले जाए हम लोग वो संख्या क्या है, मान ले जाए कि वो संख्या जो है वो है एक सौ, ठीक। उस संख्या को हम लोग क्या मान लिए, एक सौ मान लिए। तो एक सौ क्या होगा, एक सौ जो संख्या है वो होगा विभाज्य संख्या, ठीक है, मतलब क्या होगा, भाज्य संख्या, ठीक, क्योंकि यहाँ सम संख्या दिया हुआ है, सम, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, भाज्य संख्या होगा, एक से है वो, तो उसके लिए कंडीशन क्या हो जाएगा, अस्सी, इसमें आप लोग का तीन शेष बच रहा है, बचा कितना, ये बच गया सतहत्तर, ठीक है। और उसी प्रकार यहाँ कितना है, पचासी, और इसमें कितना शेष बचा है, इसमें बचा है एक, तो ये कितना बच गया, ये बच गया चौरासी, ठीक है। इस प्रकार आप लोग को प्राप्त हुआ है ना। तो देखिए सतहत्तर आया ही, सतहत्तर को आप लोग क्या लिख सकते हैं, ग्यारह गुना सात, ग्यारह सात सतहत्तर, ठीक है। इसका क्या लेने के लिए, महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए, चौरासी का महत्तम समापवर्तक निकालोगे तो क्या हो जाएगा, दो गुना दो मतलब चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, ठीक है, बारह सत्ते चौरासी। इस प्रकार आप लोग इसको लिख सकते हो, ठीक है। तो देखिए इसका महत्तम समापवर्तक क्या हो जाएगा, इसमें सात का क्या बन रहा है, पेयर बन रहा है, तो इस प्रकार इसका महत्तम समापवर्तक हो जाएगा सात, जो कि क्या है, वो संख्या है, ठीक है, यही क्या है, संख्या है, ठीक, एक से बराबर, यही क्या है, संख्या है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है इसमें का, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट है। इस प्रकार राइट आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर थ्री। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दो हजार नौ सौ तिरसठ में कौन सी छोटी संख्या को घटाया जाना चाहिए ताकि परिणामी संख्या 9, 10, 15 से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेषफल पांच बचे, ठीक है। इस प्रकार दिया हुआ है। तो संख्या कितना दिया हुआ है, जो संख्या है वो दिया हुआ है दो हजार नौ सौ तिरसठ, ठीक है।
तो इसका हम लोग देखिए, और उसके बाद क्या होता है, परिणामी संख्या नौ, दस और पंद्रह, ठीक है। इस प्रकार का क्वेश्चन आया है तो आप लोग फट से जान लेना कि LCM, ठीक है, और HCM, LCM और HCM से रिलेटेड ये क्या है, क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए इसका लघुत्तम समापवर्तक क्या हो जाएगा, नौ दस पंद्रह का लघुत्तम समापवर्तक हो जाएगा नब्बे, ठीक है, नब्बे हो जाएगा। ऐसे करके आप लोग देख सकते हैं नौ दस पंद्रह, ठीक। इस प्रकार आप लोग क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं सॉल्व करके, पहले मैं ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बताया हूं, ठीक है। तो इस प्रकार इसका लघुत्तम समापवर्तक कितना आ जाएगा, नब्बे। तो ये क्या है, परिणामी संख्या है, तो परिणामी संख्या का नब्बे आ गया। तो उसी प्रकार जो वास्तविक संख्या है उसको हम लोग डिवाइड कर देंगे, दो nine six three upon nine zero, ठीक है। इस प्रकार इसको डिवाइड करेंगे तो ये कितना प्राप्त हो जाएगा, देखिए इसको जब आप लोग डिवाइड करेंगे तो आप लोग को प्राप्त हो जाएगा वन एट में ले लिए, क्योंकि नौ अट्ठे क्या होता है, बहत्तर, ठीक है। तो ये इसमें ये थ्री एटी थ्री आप लोग को प्राप्त होगा, ठीक है। ये एटी थ्री आप लोग को प्राप्त हुआ है ना। अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेषफल पांच है। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला है, विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेषफल क्या है, पांच है, ठीक है, पांच। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो 83 में हम लोग पांच को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, 82 बचेगा, जो कि क्या है हमारा आंसर है। तो इस प्रकार आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं next question, question number eight, निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न न्यूनतम है। तो यहाँ बोला गया है न्यूनतम भिन्न, ठीक है। तो मैं आप लोग को बता दूं कि जो भिन्न है वो किसके फॉर्म में रहता है, अंश और हर के फॉर्म में, ठीक है। तो जिसका अंश सबसे क्या होगा, जिसका अंश सबसे क्या होगा, न्यूनतम होगा, मतलब कम होगा, ठीक है। जिसका अंश सबसे कम होगा वही सबसे छोटा होगा, ठीक है। जिसका अंश छोटा वो वास्तव में छोटा, ठीक है, वो वास्तव में छोटा। तो इस प्रकार देखिए कितना दिया है, अट्ठाईस बटे उनतीस, अंठावन बटे उनसठ, ठीक है, चौंतीस बटे पैंतीस, अंठानवे बटे सौ। तो सबसे छोटा कौन सा है, जिसका अंश छोटा, ठीक है, ये कितना दिया है, चौंतीस दिया हुआ है ना। तो जिसका अंश छोटा वो वास्तव में छोटा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक क्रमशः बारह और बहत्तर है। यदि दोनों संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है, दोनों में से बड़ी संख्या कौन सी है? तो देखिए यहाँ दिया हुआ H C M, H C M मतलब क्या है गया, महत्तम समापवर्तक बारह। LCM दिया हुआ है, क्रमशः बोला है ना लाइन के बाहर, ये दिया हुआ है बहत्तर, ठीक है। अनुपात कितना दिया हुआ है, तो अनुपात दिया हुआ है आप लोग को दो अनुपात तीन, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग को क्या हुआ है, दिया हुआ है। तो अब इसको आप लोग क्या करना, दो संख्या, देखिए आप लोग को मैं जो तीस प्रश्नोत्तर वाला एपिसोड था उसमें मैं आप लोग को बताया था कि क्या होता है, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल, ठीक है, गुणनफल इक्वल टू क्या होता है, उस संख्या का महत्तम समापवर्तक इंटू लघुत्तम समापवर्तक। मतलब पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या इक्वल टू उसका H C M into L C M, ये होता है, है ना। तो देखिए अनुपात दिया है दो अनुपात तीन, तो हम लोग ये उस संख्या को मान सकते हैं। देखिए संख्या को मान लेंगे टू एक्स और थ्री एक्स, ठीक है। संख्या कितना है, टू एक्स और थ्री एक्स है। तो देखिए अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, पहली संख्या आ गया टू एक्स, दूसरी संख्या आ गया इंटू में थ्री एक्स, इसके बराबर में HCM और LCM, तो HCM कितना है बारह, LCM कितना है बहत्तर, ठीक है। इस प्रकार ये आ गया बहत्तर। तो इसको जब देखेंगे सॉल्व करके तीन दूनी छह एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा बारह बहत्तर, तो दो दूनी चार, चार की चार, सात एकम सात, सात चौका अट्ठारह चौंतीस, ठीक, ये कितना हो जाएगा चौदह, तो इसका हो जाएगा चौदह, एक सौ चवालीस, ठीक है। इस प्रकार प्राप्त होगा क्या, नहीं नहीं, इसको इंटू करेंगे तो क्या प्राप्त होगा, तो देखिए ये गलत इंटू हो गया था, गलत हो गया था, ठीक है। कितना हो जाएगा, दो दूनी चार और सात छियासी, ठीक है। इस प्रकार आठ सौ चौसठ इसमें प्राप्त होगा, ठीक। तो two x into three x करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर आएगा इक्वल टू आठ सौ चौसठ। तो इसको हम लोग क्या लिख देंगे, एक्स इज इक्वल टू आठ सौ चौसठ डिवाइडेड बाई छः। तो इसको जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, देखिए छः कम छः, ठीक है, छः दहम साठ, छः ग्यारह छसठ और छः बारह कितना होता है बहत्तर होता है, ठीक है।
तो ये कटेगा तो कितना, चौदह में कटेगा, ठीक है। छः का चौदह करेंगे, छः चौदह में कितना होता है, चौरासी होता है, ठीक। और इधर कितना बचा, दो, तो छः चौक चौबीस। तो इस प्रकार आप लोग को प्रोवाइड होगा एक्स इज इक्वल टू एक सौ चौवालीस, ठीक है। इस प्रकार आप लोग को प्रोवाइड हुआ। तो देखिए अब इसको क्या करना है, इधर स्क्वायर में है तो इधर लेके जाएंगे तो अंडर रूट में हो जाएगा। आप लोग को शुरू से बताते आ रहा हूँ, ठीक है। इधर का मिटा देता हूँ, कॉपी में भी आप लोग लिख के प्रैक्टिस करोगे, देखोगे तो कुछ नहीं समझ में आएगा। जिन लोग देखना है उन लोग कुछ नहीं समझ पाओगे, इसलिए कॉपी में देख के प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो x is equal to under root one four four, तो एक्स इज इक्वल टू बारह बारह में एक सौ चौवालीस, तो ये बन गया एक पेयर, तो ये बन गया एक्स इज इक्वल टू बारह, ठीक। तो हम लोग को आंसर कितना प्राप्त हो गया, एक्स इज इक्वल टू बारह, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, बारह इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो जो हम लोग का पहली संख्या था, पहली संख्या कौन से माने थे हम लोग, देखिए दोनों में से बड़ी संख्या है बोला गया है ना, तो बड़ी संख्या कौन सा हो जाएगा, बारह वाला होगा, है ना। बारह क्यों बड़ा होगा, देखिए अब टू एक्स माने थे पहला संख्या, दूसरा संख्या कौन सा माने थे, थ्री एक्स माने थे, तो ये कितना हो जाएगा, दो गुना बारह एक्स का मान रख देंगे, बारह दूनी चौबीस, ठीक है। और दूसरा संख्या तीन गुना बारह, बारह तिया छत्तीस, तो इस प्रकार राइट आंसर वाला कौन सा हो जाएगा, छत्तीस वाला हो जाएगा, है ना। तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, छत्तीस आएगा, ठीक है। यहाँ बारह नहीं आएगा, है ना, इस इसको ध्यान मत देना, जो बारह दिया हुआ है ये नहीं आएगा, ठीक, क्योंकि ये जो ऑप्शन में हम लोग लिए थे टू एक्स और थ्री एक्स है, इसको भी तो रखना पड़ेगा ना कि इसको भूल तो नहीं जाएंगे, ऐसा होगा नहीं, ठीक। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हम लोग को प्राप्त हो जाएगा छत्तीस। तो छत्तीस इसमें से बड़ा कौन सा हो जाएगा, थ्री एक्स है इसका जो है ये क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, किससे बड़ा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू एक्स से बड़ा, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन। दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक क्रमशः इतना दिया हुआ है, ठीक है। यदि एक संख्या इतना है तो दूसरी संख्या, देखिए दो संख्या मान ली जाए ए और बी है, ठीक है, तो यहाँ ए पहली संख्या का मान दिया हुआ है 240, ठीक है, और लघुत्तम समापवर्तक दिया हुआ है LCM क्रमशः दिया हुआ है तो उन्नीस, उन्नीस सौ बीस, HCM दिया हुआ है तो वह दिया हुआ है 16, तो दूसरा हम लोग को ज्ञात करना है। तो हम लोग इससे पहले वाले क्वेश्चन में फॉर्मूला देखे थे, पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या, ठीक है, equal to LCM into HCM, ठीक है, इस प्रकार से ये होगा, ठीक।
L C M into H C M, ठीक है। तो देखिए पहली संख्या ए बराबर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 240, ठीक है, 240 इंटू दूसरी संख्या कितना दिया हुआ है, बी मान लिए, ठीक है। उसके बाद LCM दिया है 1920 इंटू सोलह, ठीक है। तो इस प्रकार ये हम लोग को कितना प्राप्त हो जाएगा, बी इज इक्वल टू उन्नीस सौ बीस इंटू सोलह अपॉन कितना हो जाएगा, 240, इस प्रकार प्राप्त होगा। तो इसको आप जब लोग डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, जीरो से जीरो कट गया, इंटू में है तो ठीक है, चौबीस से कम चौबीस और ये सोलह, ये कितना हो जाएगा आठ, एक सौ अट्ठाईस। तो बी इज इक्वल टू हमको कितना प्राप्त हो गया, एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। सॉल्व करके देख सकते हो, डाउट होगा तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है। इस प्रकार आप लोग का ये जो 10 क्वेश्चन है, इसे LCM, ठीक है, और HCM, इससे रिलेटेड ये 10 क्वेश्चन है, ये आप लोग का बेस है, ठीक है। इस बेस को यदि आप लोग अच्छे से समझ जाते हैं तो आप लोग पटवारी के एग्जाम को इजीली क्लियर कर सकते हैं। बता रहा हूं ना मैं, जितना भी आप लोग को वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूं उस वीडियो को आप लोग देख बस लो, ठीक है, और अच्छे से समझ जाओ, ठीक है, अच्छे से समझ जाओ। कुछ ना कुछ तो कर ही आके आओगे। जिन लोग नहीं पढ़े रहेंगे उन लोग, बाकी लोग अच्छे से पढ़े रहेंगे उन लोग तो कब तो पटवारी कंफर्म क्लियर होगा, ठीक है। जिन लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा उन लोग का पटवारी अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ये पूरा भरोसा है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि दो मिनट के लिए समझे फिर भूल गए, ठीक है। तो इसका मेन रीजन क्या होगा, दो मिनट के लिए समझे और भूल गए, इसका मेन रीजन होगा आप लोग का रिवीजन, ठीक है, रिवीजन। यदि आप लोग अच्छे से रिवीजन नहीं कर रहे हैं तो नहीं बन सकते। यदि आप लोग को अपने जिंदगी को बेहतर बनाना है पटवारी बन के, ठीक है, तो आप लोग क्या करना, ये जो दो से चार दिन बचा है इसमें सोना और खाना, ठीक है, सोना और खाना, ये दोनों चीज क्या हो जाओ, भूल जाओ, दोनों चीज को याद ही मत रखो, केवल और केवल पढ़ाई पे ध्यान करो, पढ़ाई पे फोकस करो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।